ये कहानी है उस बल्लेबाज की जिसके सामने डर को आने में भी डर लगता है। एक ऐसा खिलाड़ी जो डर से आगे निकलकर और जीत से ऊपर उठकर बुलंदियों को छूता है तो वो मुल्तान का सुल्तान बन जाता है। दोस्तों, इस वीडियो में हम एक ऐसे मैच की कहानी लेकर आए हैं जिसमें वीरेंद्र सहवाग ने न्यूजीलैंड का घमंड उसी के घर में चूर चूर करके रख दिया था। न्यूजीलैंड के खिलाड़ी अपने घर में खुद को किसी शेर की तरह समझ रहे थे। पहले बल्लेबाजी करते हुए न्यूजीलैंड की टीम ने ब्रेंडन मैकुलम और पीटर मैकग्लेसन की ताबड़तोड़ तूफानी पारी के बदौलत टीम इंडिया के सामने एक बड़ा लक्ष्य रखा था। बारिश के कारण बाधित हुए पचास ओवरों के मैच को घटाकर भारत को मैच जीतने के लिए सैंतालीस ओवरों में दो सौ इक्यासी रनों का टारगेट मिलता है। और तब दुनिया के Cricket पंडित ये बयान दे रहे थे कि अगर भारत इस लक्ष्य को हासिल करता है तो ये किसी करिश्मे से कम नहीं होगा। फिर टीम इंडिया की जवाबी कार्रवाई में शुरू होता है विस्फोटक वीरेंद्र सहवाग का विस्फोट। और फिर न्यूजीलैंड में वीरेंद्र सहवाग ने ऐसा धमाका किया जिससे न्यूजीलैंड का हैमिल्टन Cricket मैदान दहल उठा था। और फिर वीरेंद्र सहवाग की तूफानी पारी को टीम इंडिया के विरोधी मुंह पे चुप्पी साधे बस देखते ही रह गए। दोस्तों, न्यूजीलैंड की धरती को दहलाने वाले वीरेंद्र सहवाग की तूफानी पारी का पूरा हाईलाइट वीडियो हम आपको दिखाने वाले हैं, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि विस्फोटों के विस्फोट और मुल्तान के सुल्तान वीरेंद्र सहवाग के नाम इस वीडियो को एक लाइक जरूर दीजिए। और जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है उनसे भी निवेदन है कि सब्सक्राइब वाला बटन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। आपके प्यार और सपोर्ट के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए शुरू करते हैं न्यूजीलैंड को तिनकों की तरह उड़ाकर ले जाने वाली सहवाग की इस तूफानी पारी को। साल दो हज़ार नौ में भारतीय टीम पांच वनडे मैचों की सीरीज के लिए न्यूजीलैंड के दौरे पर थी, जहां सीरीज के पहले तीन मैचों में से दो मैच जीतकर टीम इंडिया अपने बुलंद इरादों के साथ हैमिल्टन के मैदान में दस्तक देती है, जहां फतेह का झंडा गाड़कर टीम इंडिया सीरीज पर कब्जा करने के लिए तैयार थी। वहीं दूसरी तरफ टीम इंडिया पर पलटवार करने के लिए न्यूजीलैंड के खिलाड़ी भी बेकरार थे। न्यूजीलैंड की धरती पर टीम इंडिया इतिहास रचने से बस एक कदम दूर खड़ी थी। और फिर शुरू होता है सीरीज का चौथा मैच, जो न्यूजीलैंड के हैमिल्टन में खेला जा रहा था, जहां टॉस में सिक्का न्यूजीलैंड के पक्ष में गिरता है और न्यूजीलैंड ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला लिया। जेस राइडर और ब्रेंडन मैकुलम की जोड़ी न्यूजीलैंड की पारी की शुरुआत करने मैदान पर उतरती है और आते ही इन दोनों बल्लेबाजों ने टीम इंडिया के गेंदबाजों पर प्रहार करना शुरू कर दिया और देखते ही देखते इन दोनों बल्लेबाजों के बीच सौ रनों की साझेदारी भी बन जाती है। भारतीय टीम को पहली सफलता बीसवें ओवर में जाकर मिलती है। तब तक न्यूजीलैंड ने एक सौ दो रनों का स्कोर स्कोरबोर्ड पर लगा दिया था और फिर ब्रेंडन मैकुलम और पीटर मैकग्लेसन की तूफानी पारी के दम पर न्यूजीलैंड ने सैंतालीस ओवर के खेल में ही दो सौ सत्तर रन स्कोरबोर्ड पर लगा दिए थे। फिर अचानक बारिश के कारण खेल को रोकना पड़ा और न्यूजीलैंड की पारी को भी सैंतालीसवें ओवर में ही समाप्त कर दिया जाता है।
अब डी एल एस मेथड के तहत टीम इंडिया को जीत के लिए सैंतालीस ओवरों में दो सौ इक्यासी रनों का टारगेट दिया गया, जिसकी जवाबी कार्रवाई में गौतम गंभीर के साथ विस्फोटक वीरेंद्र सहवाग भारतीय पारी की शुरुआत करने मैदान में उतरते हैं। एक तरफ गंभीर जहां सूझबूझ के साथ अपनी पारी की शुरुआत कर रहे थे, वहीं दूसरी तरफ सहवाग ने अपने विस्फोटक अंदाज में एक शानदार छक्का जड़कर अपनी पारी का आगाज किया और फिर हैमिल्टन के मैदान में शुरू हो जाता है सहवाग का धमाका। जब सहवाग ने न्यूजीलैंड के गेंदबाजों की एक एक करके क्लास लगानी शुरू की तो हैमिल्टन के मैदान में चौके छक्कों की बरसात होने लगी और बैक टू बैक बाउंड्री से देखते ही देखते टीम इंडिया का स्कोर सात ओवरों में ही पचास रनों के पार जा पहुंचा और सहवाग के बल्ले से लगातार एक के बाद एक दनदनाते शॉट निकल रहे थे और फिर मात्र इकतीस बॉल में ही सहवाग ने अपना अर्धशतक भी पूरा किया। अब तक गौतम गंभीर ने सिर्फ उन्नीस रनों का ही योगदान दिया था, पर सहवाग के विस्फोट को देखकर अब गंभीर ने भी अपने हाथ खोलना शुरू कर दिए। अब दोनों छोर से गंभीर और सहवाग न्यूजीलैंड के गेंदबाजों पर आंधी तूफान बनकर बरस पड़े थे। अब तक ग्यारह ओवर का खेल समाप्त हो चुका था और टीम इंडिया ने बगैर कोई विकेट खोए तिरानवे रन स्कोर बोर्ड पर लगा दिए थे। और सहवाग आज तूफानी के कुछ ऐसे मूड में थे कि बॉल को हवाओं की सैर कराते हुए स्टैंड में डाले जा रहे थे। न्यूजीलैंड के कप्तान डेनियल विटोरी ने सात अलग अलग गेंदबाजों को ट्राई कर लिया, पर इसमें से कोई भी सहवाग को शांत कराने में कामयाब नहीं हो सका। और इससे ठीक उलट न्यूजीलैंड के जो मेन गेंदबाज थे, सहवाग ने उनकी भी लाइन लेंथ बिगाड़ के रख दी थी। हैमिल्टन का मैदान सहवाग के धमाके से दहल उठा था। उस मैदान का कोई ऐसा कोना नहीं था जो सहवाग के दनदनाते शॉट से अछूता हो। अपने घर पर सहवाग से इतनी बुरी तरीके से मार खाकर न्यूजीलैंड के गेंदबाज शर्म से तबाह और बर्बाद हो रहे थे, लेकिन आज सहवाग के इस धमाकेदार विस्फोट में किसी भी गेंदबाज के लिए माफी की कोई गुंजाइश नहीं थी। पंद्रह ओवरों का खेल समाप्त हो चुका था और भारतीय टीम अब भी बगैर विकेट खोए एक सौ बत्तीस रन स्कोर बोर्ड पर लगा चुकी थी। और फिर बावन बॉल पर एक सिंगल लेकर गौतम गंभीर ने भी अपना अर्धशतक पूरा किया। वहीं दूसरे छोर पर सहवाग अपने शतक की दहलीज पर खड़े थे और फिर अगली ही गेंद पर सहवाग ने अपने तूफानी अंदाज में गगनचुंबी छक्का लगाते हुए शतक पूरा किया। और ये तूफानी शतक सहवाग ने मात्र साठ गेंदों में ठोका था, जिसमें तेरह चौके और पांच बड़े छक्के शामिल थे। और इसी के साथ टीम इंडिया की तरफ से सबसे तेज शतक बनाने का रिकॉर्ड भी सहवाग के नाम दर्ज हो चुका था। धमाकेदार शतक के बाद वीरू के नाम से हैमिल्टन का मैदान गूंज उठता है। और फिर सहवाग ने न्यूजीलैंड की गेंदबाजी को नेस्तानाबूद करते हुए मात्र तिहत्तर गेंदों में एक सौ पच्चीस रनों की तूफानी पारी खेल डाली, जिससे भारतीय टीम सत्ताईस ओवर में ही दो सौ एक रन स्कोर बोर्ड पर लगा चुकी थी। लेकिन एक बार फिर से बारिश ने मैच में खलल डाल दी। लेकिन भारतीय टीम इस मैच में इतना आगे निकल चुकी थी कि दूर दूर तक न्यूजीलैंड का कोई नाम और निशान नहीं था। इसलिए डी एल एस मेथड के तहत भारतीय टीम को चौरासी रनों से विजयी घोषित कर दिया जाता है। और इस जीत के साथ ही न्यूजीलैंड की धरती पर टीम इंडिया ने सीरीज पर भी कब्जा जमा लिया। तो विस्फोटों के विस्फोट मुल्तान के सुल्तान और टीम इंडिया की जान वीरेंद्र सहवाग की तूफानी पारी के नाम इस वीडियो पर एक लाइक जरूर बनता है। और जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। दोस्तों, इसी तरह के मैचों की दिलचस्प कहानी के साथ अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।